विर्टीबास वहारी फिल्म है वह फिरोती पे बेज़ और मैं इसमें जो गारेक्टर प्ले कर रहा हूं वह एक गैंक्स्चर का करेक्टर है और कैसे फिरोती लेते वक्त कुछ चीज़े ऐसी घड़ती हैं उससे सबकी जिन्दगियां जो आसपास जो लोग हैं उनकी लाइफ बिल्कुल डिस्ट्रॉई भी हो जाती है उससे लेसन भी मिलता है कुछ-कुछ लोगों को तो हमारी फिल्म का जो कॉंसेप्ट है वो है कि आज आज का जो यूवा है उसको इंस्टिंट मनी चाहिए उसको लगता है कि यार मेरे को महनत नहीं करनी है मुझे जो है आज ही जो है आज है मेरे को आईफोन चाहिए तो आज चाहिए बनला उसको ये नहीं लगता है कि मैं जो महनत करूँ और अपने उस दम पे वो चीज खरीदू तो वो गलत रास्तों पे निकल जाते हैं गलत गलत जगा पर जाते हैं तो हमारी फिल्म हमका जो बेस है वो फिरोती है और उस फिरोती लेते वक्त क्या-क्या चीजे घड़ती है और अभी बहुत इनिशल स्टेज है हम स्टोरी को रिवील करें और यह हमारे प्रोड्यूजर सर है और यह हमारी को स्टार है बेसिकली इस मूवी में मेरा फ्रैनी को करेक्टर है यह नॉमा मता मेरे जास फैमली की रती है वो घर छोड़के मूंबई आती है कि वो अइक्ष्रस बने तो इसके अकॉर्डिंग को कैसे क्या इस मूवी के अंदर जो कुनाल और नहा करके जो केरेक्टर उनकी नेवर रती है फ्रोटी में कैसे क्या उनका उसका रोल रहता है वो सब पूरा ड्रामा है इस मूवी के अंदर और फ्रोटी बास बेसिकली पूरी फ्रोटी के उपर मूवी बेस्ट है तो जो एक 50CR इसमें जो रकम आती है वो कैसे क्या आती है और पाच मिनट के लिए लमसम आती है वो किसी के घर पे और वो कैसे क्या डिलिंग होती है उसके कॉर्डिंग पूरी मूवी है तो बहुत अच्छी मुवी है और ड्रामा बहुत अच्छा है तो प्यू जम्स पसी बना थ कुञह तरहीं है तरहरी मरी थरिल्लियर अच्ची करें भी ही हॉद्न सची घठना के ऊपर है люд है थीर्ज की01 भीете जबीट काजकी बहुत दो वो ही हमारी film की USP है इसे पोस्टर में आपको बान के रखा है दोनों लड़किया दोनों हीरोइन जो है और वोलव आथ में जुलदा भी आथ में हैं तो क्या संदेश देरे है मलग पोस्टर से हार बढ़ा पोस्टर से तो यह संदेश है कि लड़कियों से तो आप ऐसी हार जाते हो इस पोस्टर में भी वैसा ही है कुछ और हमारी फिल्म में जो ट्विस्ट है पहले लड़का हावी पढ़ता है फिर लड़की हावी पढ़ती है तो अभी बहुत बताना बहुत जल्दी होगा कि क्या है कहानी मैं अपने कारेक्टर के बारे बता सकता हूँ कि वह गैंग्स्टर है और उसकी अपनी एक लाइफ है घर पे इक इस बाहर बहुत परसोना है तो कैसे उसके बीच में वह फसा रहता एक है तो पैसे चीजेंज होती है और कैसा पैसे इन्वाल होता है उसी पर अधारित हमारी हो दो सवाल है, कि फिरोती बाद यह जो सब्रेक्ट है, आप अमेरे ऐसा क्या लगा इसके, कि आपमें यह पसंद किया, क्या ओडियन्स को मैसेज देना चाहते हैं? पिरोती बास का यह है, ओडियन्स को मैसेज देना चाहते हैं, कि जो भी काम गलत तरीके से होता है, लाक फिरोती हो गया, हत्या हो गया, बलातकार हो गया, यह सारी चीज़े गलत वेसे, गलत जो रहती है, लोग बहुत जल्दी एक्सेट करते हैं इस चीज़ को, इसे हर प्रोड्यूसर को दिल्माता बहुत जटी इंठाता है कि आपका क्या कंटेंट हुगा इस मुवी को लेकर के जो भी प्रतब आप कुछना कहे चाहते हैं सवाल यह है कि गन्स, गॉंग, एक्स्वार्शन यह तो टॉपिक से रिलेटेट हैं और उसकी कंट न कहीं कुछ हल्कियां आपके पोस्टर्स में दिखती हैं यह मुवी ंडर्वर्व से इस्पायर है। अदर्वर्व इसपायर नीए, यह मुवी इसमें है कि मैंली पैसे के ऊपर शारी चीजे है, पैसा बंदा लेकर भागता है उस पैसे में कुछ 20 लुक इन्वाल्व रहते हैं, एक बिल्डर से पैसा लेता है, वो इसके बाद पै वो लो को लास्ट में निकल जातने लिकरते पैसे को तब तक रिलीज करना जाहेंगे फिल्मकों? मेरे डारेक्टर ने मिर को बताया और मैं बच्पन से इंस्पायर था कि कुछ नहीं चीज होना चाहिए तो अपर था कि पुछ थ्रिल होना चाहिए इसलिए मैंने स्वी को पसंद किया और मैंने प्रडूस कर रहा हूं मेली वह फिरोती पर ही सारी मुवीज है तो पैसे इतरदर करना पैसे को ब्लैक मनी को वाइट कैसे करना क्यों वाइट करना मोदी जी को ब्लैक मनी को वाइट नहीं होनी चाहिए तो सारी चीजे को अ本डि को लेकि चलत gallon मुंबई बेस वाने हैं इस अपर रिखे मुंबई बेस वाने हैं जिसको भी अबास मस्तन टाइप जो फिल्म होती है जिसमें हर एक मुंमेंट पे कोई नगोई थिल्ल आता है तो हमारी फिल्म में भी उस तरह के बहुत सारे ऐलिमेंट्स है कि लगता है कि अब तो हर्ची सॉल्व होगी है, फिर एक नए ऐलिमेंट आएगा, तो ऐसे बहुत सारे ट्विस्टिं टॉन है, तो मुझे लगता है कि हमारी मुवी उस केडिगरी की है, और उस तरह की ओडियन्स है, जो थ्रिलर, फिल्म देखना पसंद करती है सब महिरा जो second heroine है, वो आई नहीं है, आ रही है, शी आ रही है, शी अन्द वे टू कम, उनका क्या रोल तरहेगा, इस में वो एक wife का, वो मेरी wife के रोल की है, और वो भी insecurities से related, जो आज, जो हर आदमी में एक insecurity पैदा हो गई है, वो उसका शिकार बन जाती है, और उसके चकर म में वो कुछ गले decisions ले लेती है, तो, क्या ये love prank रहेंगा है, नहीं, ये love prank रहेंगा है, मुजिक का महतो तो बहुत जादा रहेगा, हम इसमें काफी अच्छे movies, मैं सरी, music लेका रहे हैं, तीन music रहेंगे इस movie अंदर में, एक item song रहेगा, दू, एक romantic song रहेगा, एक normal song नहीं, डीक्टर अलग एलग हैं, डीक्टर एलग एक्टर एफिर एप एंड एफिर शूट हैंगे, और एक शूट्र एक्स मुझा रहेंगे, ये इसको आप All-Over-India में रिलीज़ आलवर इंडीया हैंगे, नो, All-Over-India, प्रिक दिल, आप्त रहेंगे हैंगे, अणीय नहीं तो मैं मेरा MBA कंप्रीट हुआ, वहां मैं थेटर्स और वह सरी चीज़े पड़ेती, तो लेकिन होता है ना मन में कि नहीं, वह चीज नहीं मिल पारी है, जो हमें चाहिए है, तो मैं मुंबई आई, बहुत सरे लोगों से मिली होनों ने मुझे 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 मुटिवेट किया लगों अजिकन नमबर को जाए कि रदेकस के अधिम प decisively сторон होता है। जो तो मैं,angenश में गचाहिए है कर लोगों अऑवेच्टा अजि हैती है, वह चाहिए है तो रिंसे और मिली होई सभिडिते हैं तो मैं różěते हैं हैं तो, मैं दाइट काभी सखना था कि मैं अई-पर आपड अपर डानों बड मैं वह नहीं करना चाहती था ओविस्ट्री में आना चाहती थी तो मैंने सूचे कि पहला नहें यह चाहते हूँ मैं मोस करती है और women public record मिये होती कि पहली मेरे मूवी जो आइ वो क्राइम के ऊपर अपर थी मैंने सोच के ही । यह मुछे पसंता है क्राइम के स्टोडी बहुत सरी हुए इसने सोच के ही क्राइम के है सोचिके लेंगे लेंग